Hello everyone, I am richa sharma और आप सब कैसे हो? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। और आज की वीडियो में हम करेंगे नया chapter reported speech, chapter number seven है ये आपका। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दो तरह की स्पीच होती है आपकी, एक होती है डायरेक्ट स्पीच और एक होती है इनडायरेक्ट स्पीच। अब हम इनमें कैसे डिफरेंस करें इनको कि डायरेक्ट स्पीच कौन सी होती है और इनडायरेक्ट कौन सी। सपोज़ करें कि कोई मिस्टर ए है, मिस्टर बी है, मिस्टर सी है, ठीक है। मिस्टर ए ने कोई बात मिस्टर बी से कही, ठीक है, उस वही बात अगर mister C, mister B, sorry mister B उसी बात को अगर मिस्टर सी से कहे और उन्हीं शब्दों में कहे जिन शब्दों में मिस्टर ए ने बी से कही थी, ठीक है, उन्हीं बिल्कुल सेम वर्ड्स में कहे बी सी से, तो वो होती है आपकी डायरेक्ट स्पीच। अगर क्या होता है कि अगर बी अपने शब्दों में कह दे जो मिस्टर ए ने बी से कही थी, उसे ए की भाषा में ना कह के, ए ने जैसा कहा था वैसा ना कह के अपनी भाषा में कह दे, तो वो हो जाएगी आपकी इनडायरेक्ट स्पीच, ठीक है। जब हम किसी से कोई बात सुनते हैं और फिर उस बात को किसी और से कहते हैं तो क्या होती है, हमारी भाषा चेंज हो जाती है, तो वही होती है आपकी इनडायरेक्ट स्पीच। ओके, अब मैंने एग्जाम्पल लिखे हैं। Direct speech, he said to me, उसने मुझसे कहा, I am feeling unwell today, मैं आज अच्छा महसूस नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। इसी को इनडायरेक्ट स्पीच कैसे होगा कि ही टोल्ड मी, उसने मुझे बताया कि he was feeling unwell that day, कि वह उस दिन बहुत अच्छा महसूस नहीं कर रहा था, ठीक है। तो क्या होगा, आपके टाइम में भी चेंजेस आ जाएगा, कोई ज़रूरी नहीं आप उसी वक्त किसी थर्ड पर्सन से उस बात को कहो, हो सकता है कि आप थोड़े टाइम के बाद कहो, तो क्या होगा, आपके टाइम में भी गैपिंग आ जाएगी, उस वजह से आपका जो टेंस, टेंस होगा वो भी चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो यही होती है डायरेक्ट स्पीच और एक होती है indirect speech. I hope clear हो गया होगा। अब देखते हैं, you said to her show me your frock. ये जो दो कॉमा लगे हुए हैं इनको बोलते हैं इन्वर्टेड कॉमा, ठीक है। जो इन इन्वर्टेड कॉमा से बाहर वाला होगा आपका, उसको बोलेंगे रिपोर्टिंग स्पीच, ओके। और उसमें जो वर्ब होगी आपकी उसको बोलेंगे रिपोर्टिंग वर्ब, ओके। जो आपका रिपोर्टेड सॉरी इन्वर्टेड कॉमास के अंदर होगा उसको बोलते हैं रिपोर्टेड स्पीच। डिफरेंस समझ गए होंगे आप, जो इन्वर्टेड कॉमा के अंदर वो रिपोर्टेड स्पीच और जो इन्वर्टेड कॉमा के बाहर उसे रिपोर्टिंग स्पीच। बस यहाँ रिपोर्टिंग है, वहाँ रिपोर्टेड है। अब फर्स्ट आता है कि हम डायरेक्ट स्पीच को इनडायरेक्ट स्पीच में कैसे चेंज करते हैं, तो उसका रूल If the reporting verb is the present or future tense, the tense of the verb in the reported speech does not change. अगर आपकी reporting verb, reporting verb means ये वाली, अगर आपकी प्रेजेंट में है या फिर फ्यूचर में है तो आपको टेंस में चेंजेस नहीं करना। जो रिपोर्टेड स्पीच होती है यानी कि इन्वर्टेड कॉमास के अंदर वाली, उसके टेंस में कोई भी चेंजेस नहीं आएगा। ओके, ठीक है, तो आपको रिपोर्टेड स्पीच में फिर कोई भी चेंजेस नहीं करना अगर आपकी रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में है या फिर फ्यूचर में, दो ही केस में है आपका ये। या अगर आपकी जो वर्ब है वो आपकी प्रेजेंट में और फ्यूचर में। For example, Rajni says I am burning midnight oil, तो रजनी को रजनी लिखेंगे, सेज आपकी क्या हो गई प्रेजेंट, तो सेज का सेज रहेगा। जो ये कॉमा लगा होता है इसकी जगह हम दैट का यूज़ करते हैं, ठीक है। फिर क्या होगा कि आई क्या होता है फर्स्ट पर्सन, तो फर्स्ट पर्सन जो होता है वो सब्जेक्ट से चेंज होता है जो रिपोर्टिंग स्पीच होती है उसमें। तो हमारा सब्जेक्ट क्या है रजनी, तो आई को हम जब रजनी से चेंज करेंगे तो शी आएगा। इसको भी मैं आपको अभी बाद में थोड़ी समझाऊँगी कि ये शी आया कैसे है, ठीक है। शी, फिर आपका टेंस इज एम आर यानी कि सिंपल प्रेजेंट में है तो शी के साथ इज लग गई, कोई भी टेंस में चेंजेस नहीं हुआ है, ठीक है। वो तो आपके सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग आपकी वर्ब लगती है, इसलिए कि शी के साथ इज लगी। वर्निंग, सॉरी सिंपल प्रेजेंट में नहीं है आपका, प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस है ये, ठीक है। बर्निंग मिडनाइट ऑयल, तो इसमें कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है आपका। ये प्रेजेंट कंटिन्यूस का टेंस है तो यहाँ भी ये प्रेजेंट कंटिन्यूस ही रहा है, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपकी जो वर्ब है रिपोर्टिंग वर्ब वो आपकी प्रेजेंट में है। अब जो यहाँ पे हमने आई को रजनी से चेंज किया था, फिर ये शी आ गया था, उसे अब देखते हैं कैसे आया था वो। इसका एक एग्जाम्पल और, I shall say I went to Agra on Monday. आप देखोगे यहाँ शैल से यानी कि आपकी रिपोर्टिंग वर्ब किसमें है फ्यूचर में, तो आई का आई, शैल से का शैल से, या कॉमा की जगह दैट, ठीक है। आई का हमने आई लिखा, आई को जब हम आई से चेंज करेंगे तो आई आएगा। फिर went to Agra on Monday, आपका टेंस ये सिंपल पास्ट है तो सिंपल पास्ट में ही रहा है ये, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं आया, ठीक है। अगर आपकी वर्ब यानी कि रिपोर्टिंग वर्ब सेज टू है तो आपको टेल्स में चेंज करना है, ठीक है। यहाँ पर आपका से था, शैल से खाली, तो इसलिए यहाँ शैल से ही लिखा गया है। लेकिन अगर उसके पीछे टू और टू के बाद ऑब्जेक्ट भी आता है, ठीक है, तो वो भी हम आगे सीखेंगे।
तो वहाँ पर सेज टू की जगह टेल्स का यूज़ करते हैं और will say to की जगह will tell का यूज़ करते हैं। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब जो चेंजेस हमने किया था जहाँ हमारा शी आया था अभी, ठीक है, तो कैसे करते हैं। एस ओ एन सन, ये आपको सन से याद रखना है, ये एक ट्रिक है। सन, एस का वन हो गया, ओ का टू, एन का थ्री। ये एस ओ एन क्या है आपकी रिपोर्टिंग वर्ब, और वन टू थ्री क्या है रिपोर्टेड स्पीच, ठीक है। वन टू थ्री का मतलब क्या है, वन मतलब first person, second person two हो गया, थर्ड थ्री हो गया आपका थर्ड पर्सन। ये आपका सब्जेक्ट, ये है ऑब्जेक्ट, ये है नो चेंज, ठीक है। तो जब आपकी रिपोर्टेड स्पीच होगी, ठीक है, उसमें अगर फर्स्ट पर्सन आता है यानी कि आई वी में से कोई भी, तो वो आपकी रिपोर्टिंग जो आपकी स्पीच होती है यानी कि इन्वर्टेड कॉमास के बाहर वाली, उसके सब्जेक्ट से चेंज होगा। अगर आपका ऑब्जेक्ट यानी कि जो रिपोर्टेड स्पीच होती है उसमें सेकंड पर्सन का प्रोनाउन आता है यानी कि यू, तो वो आपके ऑब्जेक्ट से चेंज होगा। और अगर थर्ड पर्सन का आ रहा है ही she they it कुछ भी, तो वो आपका नो चेंज, एन का मतलब नो चेंज, आपको चेंज नहीं करना है, आपको वैसा का वैसा ही लिख देना है, ठीक है। और ठीक है, ये आपको याद रखना है एस ओ एन से सन। और I hope clear हो गया होगा, और आगे वाली वीडियोस में मैं आपको और क्लियरली समझाऊंगी, ठीक है। इसके एग्जाम्पल्स देखेंगे हम। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिल।